अगर बात करें Kabir Singh फिल्म के बारे में तो इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर आज कंप्लीट कर लिए हैं 23 दिन, यानी कि फिल्म का चौथा हफ्ता बॉक्स ऑफिस पर चालू हो चुका है। लेकिन दोस्तों चौथा हफ्ता स्टार्ट होने के बावजूद भी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी अच्छा बिजनेस कर रही है और नई रिलीज फिल्मों को कड़ी टक्कर दे रही है। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें Kabir Singh के अब तक के टोटल कलेक्शन की तो दोस्तों आपको बता दें Shahid Kapoor और Kiara advani की फिल्म Kabir Singh, जिसे डायरेक्ट किया है संदीप रेड्डी वेंगा ने, इस फिल्म का बजट था 55 करोड़ रुपए और इस फिल्म को अपने पहले हफ्ते में 3123 स्क्रीन में रिलीज किया गया था। लेकिन दोस्तों अब फिल्म का जहां चौथा हफ्ता चल रहा है तो फिल्म के पास बची है सिर्फ 650 स्क्रीन। और अगर बात करें 650 स्क्रीन के अब तक के टोटल कलेक्शन की तो दोस्तों इस फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में बॉक्स ऑफिस पर कमाए थे 134 करोड़ 42 लाख रुपए। वही दोस्तों फिल्म ने दूसरे हफ्ते में कमाए थे 78 करोड़ 80 लाख रुपए। और तीसरे हफ्ते की बात करें तो दोस्तों फिल्म ने तीसरे हफ्ते में बॉक्स ऑफिस पर कमाए थे 36 करोड़ 40 लाख रुपए। वही दोस्तों अगर बात करें चौथे हफ्ते के कलेक्शन की तो दोस्तों फिल्म ने चौथे हफ्ते में दस्तक देते ही अपने 22वें दिन बॉक्स ऑफिस पर कमाई की लगभग 2 करोड़ रुपए। और अगर बात करें 23वें दिन की तो ये फिल्म 23वें दिन बॉक्स ऑफिस पर कमा रही है 3 करोड़ 50 लाख रुपए। इसी के साथ दोस्तों फिल्म का जो 23 दिन का इंडियन नेट कलेक्शन जो होता है वो हो चुका है 255 करोड़ 10 लाख रुपए। वही अगर बात करें ग्रॉस कलेक्शन की तो दोस्तों फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है 302 करोड़ रुपए और वही फिल्म ने ओवरसीज मार्केट में लगभग 32 करोड़ रुपए कमाए हैं। इसी के साथ दोस्तों जो फिल्म का total world wide gross collection होता है वो हो चुका है 334 करोड़ रुपए। आपको बता दें दोस्तों फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर हिट हो चुकी है।
लेकिन देखना दिलचस्प यह होगा कि क्या ये फिल्म इंडियन नेट मार्केट में 300 करोड़ का आंकड़ा पार कर पाती है या नहीं। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या Kabir Singh film Indian box office पर 300 करोड़ टच कर पाएगी या फिर 270 या 280 करोड़ तक ही रुक जाएगी? अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएं और बॉलीवुड और साउथ की ऐसी नई खबरों के लिए मेरे और आपके इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।